चैने डूस्टप घंच're बाई-बाई टाता गुडबाई गया अगर आप सभी भी अपने सिस्टप में ऐसा साउंड रखने चाहते हो कि प्लगिन के टाइम पे कुछ अलग साउंड बजे एन प्लग आउट के टाइम पे कुछ अलग साउंड बजे तो जी हाँ आप ये कर सकते हो दो step का ये पूरा setup है बट बिफोर हम लोग setup कुछ करें उससे पहले आपको अपने पसंदिदा audio को download कर लेना है जो audio मैंने यूज कि अगर आपको वो चाहिए तो comment कर देना मैं आपको वो provide कर दूँगा तो audio download करने के बाद क्योंकि ये MP3 के form में होता है ये हमारा system support नहीं करेगा तो इसको convert कर देना WAV form में online converter आते हैं देखो इस तरह से मैंने convert किया है और कैवे भी इसको save कर दो उसके बाद सबसे पहले हम लो control panel में जाएंगे और यहां पर hardware and sound वाल option क्लिक करेंगे ठीक है अब यहां पर आने के बाद आप उपर देख लो यहां पर sound option है तो sound वाले option में आजाओ और यहां पर स्क्रोल नीचे करते जाओ तो आपको देखेगा device connect और device disconnect तो एक ये करके हम लोग sound यहां पर add करते हैं सबसे परदे device connect करेंगे देखो default यहां पर उसको play करके सुन सकते हो तो हम लोग अपना 1% रखना चाते हैं audio तो यहां से browse करो simply browse करने के बाद आपको यह फाइल में धुनना होगा कि आपने कहां सेफ कहता जो sound आपको चाहिए वो click करो यहां पर add करो आपको अगर play करके सुनना कि कैसा बस है तो आप play करके सुन सकते हो and then apply और ok अप्लाइ करके ok क्लिक कर दो and that's it हो गया आपका setup सेम एसी तरह से हम लोग device disconnect के लिए भी यूज़ कर लेंगे and फिर हमारा setup complete हो गया आपको मैं एक बार देमो डिखा देता हूं कि किस तरह से काम करता है तो जैसे मैंने wire को यहां पर plug-in किया मैंने mouse का USB cable है तो मैंने इसको plug-in किया तो sound I hope कि आपको वीडियो पसंद आया and आप भी इसे apply करोगे and अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर देजिए चैनल पर नहीं हो तो subscribe करना ना भूले and press the bell icon ताकि आपको नए वीडियो की notification बहुत फटाफट मिल जाए and बाकी सारे वीडियो को भी आपको चैनल पर बहुसारी टिक्स और टिप्स है आपके and till then happy learning have a good day